नमस्कार दोस्तों, मैं वृंदा स्वागत करती हूँ maitri boutique की एक और नई वीडियो में, जहाँ पर बहुत ही सुंदर सिंपल design बनाने वाले हैं और चंद मिनटों में आपका ये बन करके तैयार हो जाएगा। इस design को बनाने के लिए हमने अपने प्लाजो में 16 इंच ली है चौड़ाई। आपको जितना भी तैयार करना है उसे दो इंच एक्स्ट्रा ले सकते हैं। ये कुछ हमने पट्टियाँ कट करके रखी हुई हैं जो सिंपल हमारा नाड़ा टाइप बनाते हैं, एक से लगा करके उस तरह की पट्टियाँ हैं ये। इसके साथ ही कुछ चौकोर पीस है मेरे पास जो 1.5 बाय 1.5 इनकी मेजरमेंट है और ये पट्टियाँ ली हैं तीन इंच की लंबाई इस पट्टी की। इनको हमें लगाना है design के लिए, तो सबसे पहले इनको हम तैयार करेंगे। कुछ इस तरह से ट्रायंगल पीस बनाएंगे इसके। और इन जो पट्टियाँ हमने ली हैं ये चौकोर वाली, इनके नीचे मैंने फ्यूज़ पेपर को पेस्ट किया हुआ है ताकि ये थोड़ा सा कड़क design बने और दिखने में अच्छा लगे। इस तरह से इन सभी की हमने इस तरह के ट्रायंगल पीस कट कर लेने हैं। अब इनको एक एक करके हमें लगाना है, तो सबसे पहले यहाँ पर एक इस तरह से लगा देंगे और जो हमारी तीन इंच वाली पट्टी हमने कट की थी उसको इसके ऊपर लगा देंगे ताकि इसकी जो खुली वाली साइड है वो कवर हो जाए। और जो भी पट्टी है इसके चारों तरफ से सिलाई लगा देंगे तो ये अच्छे से अटैच हो जाएगा। design बहुत ही सुंदर है। आप चाहें तो इसको sleeves में बनाइए, ट्राउज़र में बनाइए, अपनी salwar की mohri पे बनाइए, कहीं पर भी आसानी से बना सकते हो। बनाना बहुत ही सिंपल है। देखिए अब इसी तरह से मैं नेक्स्ट वाला लगा देती हूँ। यहाँ पर इनके बीच में जो गैप है हमें थोड़ा सा एक जैसा रखना है। आप चाहें तो पहले मार्किंग कर सकते हैं एक एक इंच के गैप पर और अंदाजे से भी इस तरह से लगा सकते हैं। तो इनको एक एक करके हम लगा देंगे। मैंने यहाँ पर इसका ब्लैक के साथ कॉम्बिनेशन लिया है। आपका एक लाइट या एक डार्क है बॉटम का तो उसके साथ आप ले सकते हैं। अच्छा लगता है दिखने में, बहुत ही सुंदर लगता है असल में। आप देखिए इनको हमने तैयार कर दिया है। अब जो हमारे बाकी के सभी पीसेज हैं यहाँ से एक्स्ट्रा को काट दीजिए। जो बाकी के एक्स्ट्रा सभी को एक एक करके हमें यहाँ पर लगा देना है। वो लगाने के बाद आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ये कॉम्बिनेशन, बहुत ही सुंदर है। आ, इस तरह से कुछ पास से दिखेंगे हमारे design. अब हमें इसमें यूज़ करने वाले हैं इस लेस का, इसके मैचिंग की लेस है ये। इस लेस को हम कुछ इस तरह से यहाँ पर लगाएंगे। आपके पास जो भी लेस अवेलेबल है वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग। लेस नहीं है आपके पास तो सिंपल जो कपड़े वाली एक पट्टी है चौड़ी, आप वो भी यहाँ पर लगा सकते हैं। देखिए अब इसके चारों तरफ हमें अच्छे से सिलाई लगा देनी है ताकि ये लेस हमारी अच्छे से अटैच हो जाए। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा जो कि लास्ट है और ये design बन करके हो जाएगा तैयार। नीचे वाले हिस्से को हम कवर करने वाले हैं अब, तो उसके लिए हमने यहाँ पर एक पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई है दो इंच। इस पट्टी को इस तरह से फोल्ड करना है, फोल्ड करके यहाँ पर इसको लगा देना है। इस पट्टी की हम पाइपिंग बनाने वाले हैं। आप चाहें तो आप ब्लैक पट्टी का भी यूज़ कर सकते हैं जैसे हमने लिया है कंट्रास्ट के अकॉर्डिंग, या फिर जो मेन फैब्रिक है उसकी पट्टी भी लगा सकते हैं। अब इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे तो बहुत ही अच्छी सी हमारी पाइपिंग बन जाएगी।
देखिए, किनारे से होते हुए सिलाई लगा देनी है। दोस्तों, इस तरह के और भी बहुत सारे डिज़ाइंस मैंने आपके लिए अपलोड किए हुए हैं तो एक बार ज़रूर देखिए उनको भी, और साथ में लेटेस्ट design आते रहते हैं। अब देखिए, तैयार हो चुका है। अब एक्स्ट्रा डेकोरेशन के लिए हम यूज़ करने वाले हैं छोटे साइज़ के बीड्स का। इन बीड्स को हमें कुछ इस तरह से लगाना है कि जो ये ट्रायंगल वाला हिस्सा था, इसका किनारा है बिल्कुल, यहाँ पर इसको लगा देंगे। तो इससे क्या होगा, एक तो खूबसूरत लगेगा design बीड्स लगाने के बाद, दूसरा ये जो किनारे हैं ये उठे हुए नहीं दिखेंगे, बिल्कुल ये यहाँ पर सेट हो जाएंगे तो अच्छा लगेगा design. दो से तीन बार धागे को ज़रूर इसमें से पिरोना है ताकि हमारा अच्छे से लग जाए और वॉश के बाद ये निकले ना। तो अच्छे से इसको फिक्स कर दीजिए। बाकी के भी सभी हिस्सों को इसी तरह से हमें तैयार करना है। तैयार करने के बाद आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन लग रहा है ये। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें। इतना सिंपल design मैंने आपके लिए बताया है। अब आपको क्या करना है, फाइनली इसको इस तरह से आपको फोल्ड कर देना है और अपनी जो फिटिंग वाली सिलाई है वो डाल देनी है। और फिटिंग वाली सिलाई डालने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का हमारा लुक आएगा। तो design आपको ये पसंद आए कि नहीं दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इसको आप कितना स्टार देना चाहेंगे, one two three four five. Please इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही हमारे नए नए design देखने के लिए हमारे साथ बने रहे। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।